हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ pm surya ghar के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हर घर मुफ्त बिजली जो योजना है 200 यूनिट फ्री बिजली आपको कैसे मिल सकती है। इसके लिए जो है आपको बहुत ज़्यादा संघर्ष भी करना पड़ सकता है और कुछ नहीं भी करना पड़ सकता। और आज के इस वीडियो के हम आपको पूरा डिटेल बताएंगे लाइव एग्जाम्पल के साथ, मेरे साथ जो हुआ है और आप कैसे अपने घर में जो है सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं जीरो रुपीज़ इन्वेस्ट करके। और आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे जीरो रुपीज़ का, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सरकार का subsidies भी बहुत मिलने वाला है। यहाँ पर आज हम बात करेंगे आसाम गवर्नमेंट के तरफ से मिलने हुए subsidies एंड आपका सेंट्रल गवर्नमेंट के मिलने हुए subsidies के बारे में। इसके लिए मैं आपको एकदम पूरा पहले से लास्ट तक बताता हूँ। पहले आपको जो है इसके लिए pm surya ghar yojana के अंदर जाके जो आपको रजिस्टर करना है और वहाँ पर जाके आपको एप्लीकेशन करना है। ये आप एकदम आसान अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं या नियरेस्ट csc सेंटर पे भी जाके कर सकते हैं। और जब आप ऑनलाइन कर लेंगे उसके बाद जो है आपका एक टोकन जनरेट होगा, उस टोकन का जरूरत होगा जब आप ये सोलर सिस्टम लेना चाहेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा मेरे घर के अंदर जो है दो किलो वाट का सोलर सिस्टम के बारे में बात करूंगा, क्योंकि मैं अपने घर में दो किलो वाट का इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन है, तो आपका दो किलो वाट के ऊपर ही मैं आज बात करूंगा। इनमें से बहुत सारे लोग बोलेंगे हमारे पास बीपीएल कनेक्शन है, हमारे घर का जो कनेक्शन है वो है फोर्टी नाइन किलो वाट का जो कनेक्शन है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं फोर्टी नाइन किलो वाट के अंदर आपको जो है उस कनेक्शन के अंदर सोलर सिस्टम नहीं मिलेंगे। एक किलो वाट के अंदर भी जो मिलना बहुत मुश्किल है, लेकिन दो किलो तीन किलो ये आप ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जब आप ऑनलाइन खत्म हो जाएगा आपका, जब आप ऑनलाइन कर लेंगे, ऑनलाइन करने के बाद आपका जो टोकन जनरेट होगा वहां पर आप दो किलो वाट का करेंगे तो वहां पर sixty thousand sixty six thousand के आसपास जो आपको subsidies देखने को मिलेंगे। और ये subsidies जो है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से मिल रहा है और बाकी का सब्सिडी जो है अलग अलग स्टेट पे अलग अलग हो सकते हैं। मैं आज बात करूंगा आसाम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं पूरा डिटेल से बात करूंगा, कोई भी subsidies परसेंटेज के बारे में बात नहीं करना और डायरेक्टली आपको प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ जो आपको कितना पैसा पे करना होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर डिपेंड करेगा आपका घर के अंदर अगर छत है, मतलब जो कंक्रीट का फ्लोर, मतलब कंक्रीट का छत है, तो जो है इसके लिए आपको थोड़ा बहुत पैसा ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। इसलिए मैं आपको बताता हूँ, अगर मेरे घर में जस्ट एग्जांपल बता रहा हूँ, मेरे घर में जो है छत कंक्रीट का नहीं है, टीना का लगा हुआ है, तो इसके अंदर जो है मेरा कॉस्टिंग थोड़ा कम होगा। और ये कॉस्टिंग जो वेरी करेगा, अलग अलग घर के अंदर अलग अलग होने वाला है। कुछ लोगों के अंदर जो घर के छत के ऊपर नहीं लगा के अगर कोई बाहर किसी जगह पे लगाता है तो उसके लिए जो स्ट्रक्चर का जो खर्चा है, जो पाइप वाइप लगाना पड़ेगा, जो स्टॉल लगाना पड़ेगा जिसके ऊपर सोलर को रखा जाएगा, उसके लिए जो वहाँ पर थोड़ा खर्चा ज़्यादा हो सकता है। अगर आपके घर में छत है, वहाँ पर भी जो फुल लोहे का जो एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, उसके ऊपर ही जो है सोलर सिस्टम बैठेगा, उसके लिए जो आपको ये अलग खर्चा देना पड़ेगा, क्योंकि उसके ऊपर जो सरकार subsidies नहीं दे रहा है, सरकार दे रहा है सिर्फ solar panel के ऊपर और इन्वर्टर के ऊपर। और ये जो सोलर होने वाला है यहाँ पर इसके साथ आपको बैटरी देखने को नहीं मिलेंगे। इससे पहले बहुत सारा सोलर जो है सरकार दे चुके हैं जिसके अंदर जो बैटरी इनबिल्ट था, लिथियम आयन का भी था, और जो खेत में पानी देने के लिए होता है उसके अंदर बैटरी नहीं हुआ करता था। दिन में सनलाइट के अंदर जब उसको खेत के अंदर पानी दे सकते हैं। लेकिन ये जो है रेसिडेंशियल घर के लिए, मतलब आपके खुद के घर के लिए, तो यहाँ पर जो है आपको रात को भी सप्लाई मिलेंगे, दिन को भी सप्लाई मिलेंगे। और यहाँ पर इस सोलर सिस्टम को बोला जाता है ऑन ग्रिड सोलर। जी हाँ दोस्तों, ये सोलर सिस्टम जो है अपना अपने घर पे जो है आप पावर को स्टोरेज करके नहीं रख सकते। मैं आपको बता दूं, समझ लीजिए आप अपने घर के अंदर आ, सोलर लगाते हैं दो किलो वाट का, और जस्ट एग्जांपल बता रहा हूँ, सारा दिन में जो बीस बीस यूनिट का जो है बिजली जनरेट कर पा रहा है आपका सोलर, और जो इस सोलर बीस यूनिट का जो बिजली जनरेट कर पा रहा है, इसके अंदर आपका दिन का और रात का मिला के अगर बीस यूनिट खत्म कर देता है तो आपका बिल पूरा जीरो होने वाला है, क्योंकि दो सौ यूनिट जो है ये जनरेट करेगा और दो सौ यूनिट बिजली फ्री आपको मिलने वाला है। समझ लीजिए कि आप दो सौ यूनिट से ज़्यादा बिजली मतलब प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, लेकिन आपका जो है यूजेस कम हो रहा है। समझ बीस यूनिट जो है आप हर हर दिन का जो है बीस यूनिट बिजली आप जनरेट कर रहे हैं आपके सोलर सिस्टम से, लेकिन आप यूज कर रहे हैं दस यूनिट, और बाकी का जो दस यूनिट है वो आपके हिसाब में बकाया रहेगा। जैसे गर्मी का मौसम आएगा तब आपका इलेक्ट्रिसिटी जो है जनरेट ज़्यादा होगा, लेकिन आपका कंज्यूम भी बहुत ज़्यादा होने वाला है, तब जो वो अप एंड डाउन होकर वो मिल जाएगा। मतलब ओवरऑल जो आपका बिजली फ्री होने वाला है। और ये जो सोलर सिस्टम है, आप जो भी मतलब वेंडर से लगाना चाहते हैं तो उसके अंदर जो है आपको उनसे पूछ लेना है कि आपका सोलर का जो है गारंटी क्या है। तो यहाँ पर जो ये लोग पच्चीस साल का एफिशिएंसी मतलब गारंटी देते हैं, मतलब एफिशिएंसी मतलब डैमेज का कोई नहीं, अगर बिजली जो प्रोड्यूस कर रहा है वो अगर कम करेगा पच्चीस साल के अंदर, वो जो है आपका कंपनी उसको रिप्लेस करवा के देगी। अभी हम बात करते हैं आपका क्या खर्चा आने वाला है। मेन बात यही है क्योंकि हमारा गांव देहात में कुछ दिन पहले जब सीएचसी की तरफ से सर्वे दिया गया था किस किस को सोलर की जरूरत है, तो उस सर्वे के अंदर सभी ने जो है उसके अंदर एंट्री किया था। तो सीएचसी की तरफ से गांव में जाके उसका सर्वे किया गया था, इलेक्ट्रिसिटी बिल और साथ ही साथ जो है उसका मोबाइल नंबर के थ्रू, और बहुत सारे लोग खुद से भी किया था। लेकिन मेन बात आता है कि एक सोलर सिस्टम लगाने के लिए हमारे पास कितना पैसा होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपके पास अगर पैसा नहीं है फिर भी आप सोलर सिस्टम को लगा सकते हो अपने घर के अंदर। और subsidies के बारे में मैं आगे बात करूंगा। समझ लीजिए आप दो किलो वाट का सोलर सिस्टम लगाना चाहते हैं, मेरे घर के अंदर लगाऊंगा तो एक लाख तीस हजार रुपये खर्चा आने वाला है पूरा, मतलब लगाने का स्ट्रक्चर वगैरह पूरा देके मतलब दो किलो वाट का एक लाख तीस हजार रुपये खर्चा आने वाला है। और इसके अंदर जो है ninety six thousand approx ninety six thousand जो है मेरे को सरकार की तरफ से जो है subsidies मिलने वाला है, और ये सब्सिडी जो है सरकार से डायरेक्ट मेरे अकाउंट पे आने वाला है। तो इस वजह से अगर आपके पास पैसा नहीं है तो फिर भी आप सोलर सिस्टम लगा सकते हैं। सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट के अंदर आपको बैंक लोन देंगे आपको, तो उस लोन को लेके जो है आप सोलर सिस्टम लगा सकते हैं। आप बोलेंगे कि भाई लोन कहाँ से मिलेंगे, जिस वेंडर के थ्रू आप कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं उस वेंडर जब आपके पास कॉन्टैक्ट करना है तो उनको ये बोलना कि मेरे पास पैसा नहीं है, मैं इसके ऊपर लोन लेना चाहता हूँ, तो वो जो है लोन करवा के दे देंगे। लोन करवाने का सिस्टम क्या होगा, जब आप पोर्टल के अंदर अपना बैंक डिटेल्स अपलोड करेंगे तो आपको जो है वो वेंडर आपको पूरा डिटेल ये बता देगा कि किस तरह से क्या होने वाला है। सेवन परसेंट इंटरेस्ट जो है आप जितने दिन तक मतलब वो पे नहीं करते, आपको जो इंटरेस्ट पे करके मतलब आपका जो पैसा है वो ईएमआई की तरह दे देना है। ये बात जो आपका जो वेंडर है उससे आप पूछ लीजिएगा, वो आपको अच्छी तरह से बता देंगे। तो समझ लीजिए मेरा जो है यहाँ पर नाइन्टी फाइव थाउजेंड जो यहाँ पर सरकार की तरफ से दिया जा रहा है, बाकी का पैसा जो है मुझे पे करना पड़ेगा।
ये पैसा मैं ईएमआई के थ्रू भी पे कर सकता हूँ और मैं चाहूँ तो मैं अपने खुद के पैसा भी दे सकता हूँ। आप अगर इंटरेस्ट नहीं देना चाहते, लोन के झंझट में नहीं पड़ना चाहते, तो एक लाख तीस हज़ार रुपये आपको डायरेक्टली वेंडर को देना पड़ेगा। वो आपका सोलर सिस्टम को फिट कर देंगे आप अपने घर के अंदर, और फिट करने के बाद जो है आपका जो पैसा बाकी का आएंगे वो पैसा जो है आपके अकाउंट पे डाल दिया जाएगा सरकार की तरफ से। पहले मैं आपको बता रहा था जो ये subsidies है और मतलब इस ये जो चीज़ें आएंगे इसके लिए कोई टेंशन नहीं है कि ये जो प्रक्रिया है ये आज से नहीं चल रहा है, ये subsidies का ये बहुत दिन से चल रहा है, लेकिन हमारे आसाम के अंदर ज़्यादा दिन नहीं हुआ क्योंकि सरकार ने इसके ऊपर एडवर्टाइजमेंट नहीं किया था। तो एडवर्टाइज ज़्यादा होने के कारण, लोगों को अवेयरनेस ज़्यादा होने के कारण ये सिस्टम जो है अभी हर घर में जाने वाला है। ग्रिड सोलर सिस्टम असल में होता क्या है, अगर आपके घर में बैटरी है तो उसको बोलते हैं off grid solar system. Off grid solar system के अंदर आपका सोलर जो बिजली प्रोड्यूस करता है और आपके घर में जो बैटरी लगा होता है उसके अंदर स्टोर करता है। वहां से आप जब आपका जब इलेक्ट्रिसिटी चला जाता है या रात होता है तो वहां से जो है आपके घर में सप्लाई किया जाता है। इसके अंदर क्या होता है, आपका बैटरी डैमेज होने के बाद जो आपका एफिशिएंसी कम हो जाता है बहुत। अभी हम बात करते हैं ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम के बारे में। ये सोलर सिस्टम जो आपका एपीडीसीएल हो गया, अगर कोई भी कंपनी आपको जो है इलेक्ट्रिसिटी दे रहा है, जिस जहां से आप इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लिए हुए हैं, आपका जो सोलर सिस्टम होगा वो ऑन ग्रिड के साथ लगा होगा, मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है उसके साथ ही कनेक्ट होगा। सारा दिन में जितना भी बिजली आप प्रोड्यूस करेंगे वो डायरेक्टली एपीडीसीएल के अंदर चला जाएगा, जितना भी आप बिजली प्रोड्यूस करेंगे। समझ लीजिए मैं इससे पहले भी आपको बताया था 20 यूनिट का अगर बिजली आप सारा दिन में, ए, मतलब एग्जांपल बोल रहा हूँ मैं, 20 यूनिट का अगर आप बिजली प्रोड्यूस करते तो पूरा 20 यूनिट जो है एपीडीसीएल के पास चला जाएगा। चला जाने के बाद आप कितना यूज करते हैं उसके ऊपर बिल बनेगा। अगर इस वीडियो में आपने कुछ नहीं समझा है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, हम आपको ये पूरा समझा देंगे। आज के वीडियो हम यहाँ पर ही समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. Bharat माता की जय।